तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। तो दोस्तों, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों, वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कोई मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ ये आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पास नहीं है तो क्या पता आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता होना चाहिए कि कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। और दोस्तों, वीडियो पूरा एंड तक देखा कीजिए, क्योंकि एंड तक देखने के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो कॉइन मैं आपको बताता हूँ तो उसके बारे में मैं आपको मिंट और ईयर अच्छे से बताता हूँ। आप वीडियो नहीं देखते और मेरे पास व्हाट्सएप पे पहले से ही फोटो भेज देते हैं तो वो वो कॉइन नहीं होता जो मैंने आपको वीडियो में बताया होता है। देखिए, एक कॉइन की चार मिनटों से बनती है, चार मिनटों से एक कॉइन बनाया जाता है अलग अलग तरीके से, ठीक है ना। तो जो मिंट का मैं आपको बताता हूँ और जो ईयर का मैं आपको बताता हूँ वही मिंट मुझे चाहिए होता है, क्योंकि वही रेयर की कैटेगरी का सिक्का होता है और वही मैं आपसे खरीद सकता हूँ। आप मुझे नॉर्मल कॉइन भेज देते हैं, आपको मैं अच्छे से बताता हूँ स्टेनलेस स्टील का कौन सा होता है, Copper-Nickel का कौन सा होता है। आपको मैं Copper-Nickel का बताता हूँ वैल्यू, तो आप मुझे स्टेनलेस स्टील का भेज देते हैं वही कॉइन। तो ऐसा नहीं होता। अगर आपको अगर ऐसे ही कुछ मुझसे पूछना है अपने कॉइन्स के बारे में तो मेरे चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए, मैं आपको अच्छे से गाइड कर दूंगा उसमें, मैं आपको अच्छे से बता दूंगा कि कौन सा सिक्का बिकता है कौन सा नहीं बिकता। मेरे चैनल की मेंबरशिप दो सौ निन्यानवे रुपए की है, टू नाइन नाइन की एक महीने की मेंबरशिप है, जिसमें मैं आपको तीस से पैंतीस कॉइन के बारे में इंफॉर्मेशन दे दूंगा, क्योंकि आपके पास बहुत सारे रेयर सिक्के होंगे जिसके बारे में आपको नहीं पता होगा, या आपको कोई भी नॉलेज चाहिए हो नोट से रिलेटेड, मुगल काल के सिक्कों से रिलेटेड, ब्रिटिश काल के या रिपब्लिक इंडिया के, आपको कोई भी सिक्के, वर्ल्ड की कोई भी करेंसी हो, उसके बारे में मुझसे पूछ सकते हैं। मेंबरशिप ले लीजिए, उसके बाद मैं आपको अच्छे से बता दूंगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो एंड तक जरूर देखना, क्योंकि पांच रुपए के कुछ ऐसे सिक्के दिखाऊंगा जो कि एक एक सिक्का दोस्तों कम से कम नहीं तो पचास हजार से भी ऊपर की वैल्यू रखता है। एक सिक्का पचास हजार से लेकर अस्सी हजार रुपए की वैल्यू रखता है। पांच रुपए के कुछ मैं आपको ऐसे ही सिक्के दिखाने वाला हूं आज की इस वीडियो में, तो वीडियो में पूरा एंड तक बने रहना। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों इस कॉइन की जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो दोस्तों ये कॉइन है 75 इयर्स ऑफ Dandi March. ये आप कॉइन देख लीजिए। पहले मैं आपको इसकी बेसिक नॉलेज दे देता हूं। ये बनाया गया था 2005 में। मेटल इसका Copper-Nickel है, वेट 9 ग्राम है, साइज 23 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये सिक्का आप अच्छे से देख लीजिए। पीछे आपको सिक्के के देखने को मिलेगा गांधी मार्च का देखो चित्र बना हुआ है, और इसके फ्रंट पे यहाँ अशोक स्तंभ है सत्यमेव जयते के साथ। एक तरफ हिंदी में भारत और रुपए लिखा है, दूसरी तरफ इंग्लिश में इंडिया और रुपीस लिखा है, और नीचे फाइव लिखा है अंक में।
ये आप अच्छे से सिक्का देख लीजिए। यही चीज मैं आपको कह रहा हूं, बहुत अच्छे से सुनना आप, तभी आपको पता लगेगा कि कौन सा सिक्का आपको पचास हजार दे सकता है, कौन सा चालीस हजार दे सकता है। तो ये सिक्का बनाया गया था 2005 में। मेटल इसका Copper-Nickel है, वेट 9 ग्राम है, साइज इसका 23 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे मिंट से सिक्का बनाया गया था। बॉम्बे मिंट का ये सिक्का है, सिर्फ बॉम्बे मिंट से ही बनाया गया था और कोई मिंट से नहीं। अगर इस सिक्के की हम कीमत की बात करें, circulation strike की बात करूंगा दोस्तों मैं, सर्कुलेशन में ये जब सिक्का आया था तो इसकी कीमत बहुत ही ज्यादा है। मैं फाइन टू यूएनसी आपको इसकी कीमत बताऊंगा। अगर फाइन कंडीशन में इस सिक्के की हम कीमत की बात करें तो इसके आपको मिल जाएंगे कम से कम नहीं तो दोस्तों पंद्रह हजार रुपये एक सिक्के के। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे पच्चीस हजार से लेकर तीस हजार रुपये। Dandi March का ये सिक्का है, ये आपको पच्चीस से तीस हजार रुपये दे सकता है एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में। और यूएनसी कंडीशन में एकदम चमचमाता हुआ सिक्का हो और उस पर कोई भी दाग धब्बा ना हो। मैं circulation strike की बात कर रहा हूं दोस्तों, ध्यान रखना Copper-Nickel का, मैं स्टेनलेस स्टील की बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये सिक्के स्टेनलेस स्टील में भी बनाए गए थे, लेकिन मैं Copper-Nickel की आपको वैल्यू बता रहा हूँ। यूएनसी कंडीशन में अगर Copper-Nickel में ये सिक्का आपके पास है तो इसकी कीमत है कम से कम नहीं तो दोस्तों पैंतालीस हजार रुपये। पैंतालीस हजार रुपये का ये एक सिक्का है, पांच रुपये का। अगर आपके पास बहुत सारे सिक्के हैं, आपने इकट्ठे कर रखे हैं, तो उसमें ये सिक्का जरूर तलाश कीजिए, ये पैंतालीस हजार रुपये आपको दे सकता है ये एक सिक्का। अब बात करते हैं दूसरे सिक्के की, ये जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और दोस्तों वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा ये सिक्के आप बेच कहाँ सकते हैं। अगर आपके पास ये सिक्के हैं तो मैं भी आपसे ये सिक्के जरूर ले लूंगा। आप नीचे मुझे कमेंट करके बता देना, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर वहां पर दे दूंगा। तो अब बात करते हैं दूसरे इस सिक्के की। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर सिक्का देख रहे हैं ये है lokmanya bal Gangadhar Tilak का। ये सिक्का देख लीजिए, ये बनाया गया था 2007 में। मेटल इसका Copper-Nickel है, वेट 9 ग्राम है, साइज 23 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये भी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे मिंट से बनाया गया था। ये बॉम्बे मिंट का सिक्का है और ये रेयर की कैटेगरी में आता है। अगर इस सिक्के की हम कीमत की बात करें तो फाइन कंडीशन में इस सिक्के के आपको मिल जाएंगे छह हजार रुपये। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे आठ हजार रुपये। और यूएनसी कंडीशन में एकदम चमचमाती हुई कंडीशन में इस सिक्के के आपको मिल जाएंगे ग्यारह हजार रुपये। इस एक सिक्के के आपको ग्यारह हजार रुपये मिल सकते हैं। ये पांच रुपए के मैं कुछ ऐसे सिक्के आपको बता रहा हूं जो बहुत ही ज्यादा वैल्यू रखते हैं। अब बात करते हैं अगले सिक्के की। ये सिक्का आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, ये है खादी एंड विलेज। ये दोस्तों बहुत महंगे सिक्कों में से एक सिक्का है खादी एंड विलेज का। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये है बनाया गया था 2007 में। मेटल Copper-Nickel है, वेट 9 ग्राम है, साइज 23 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये भी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे मिंट से बनाया गया था। एक ही मिंट से इस सिक्के की मिंटेज हुई थी, बॉम्बे मिंट से। अगर इस सिक्के की हम कीमत की बात करें circulation strike की बात करूंगा दोस्तों मैं, जो कि सर्कुलेशन स्ट्राइक में ये सिक्का आया था। बहुत ही ज़्यादा महंगा सिक्का है ये। सर्कुलेशन स्ट्राइक में मैं प्रूफ सेट के कॉइन की बात नहीं करूंगा, यूएनसी सेट के कॉइन की बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये यूएनसी और प्रूफ सेट में काफ़ी लोगों के पास है, लेकिन सर्कुलेशन स्ट्राइक में ये सिक्के बहुत कम लोगों के पास है। अगर इसकी बात करें सर्कुलेशन स्ट्राइक में तो फाइन कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे नौ हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में आपको इसके मिल जाएंगे पंद्रह हज़ार रुपये। और यूएनसी कंडीशन में इसकी जो वैल्यू है वो है बीस हज़ार प्लस, बीस हज़ार से ऊपर ये सिक्का आपको दे सकता है ये एक सिक्का। बात करते हैं first war के इस सिक्के की। ये भी पांच रुपए का सिक्का है, first war की थीम पर बनाया गया था। 2007 में सिक्का बनाया गया था। मेटल Copper-Nickel है, वेट 9 ग्राम है, साइज 23 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये भी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे मिंट से बनाया गया था। बॉम्बे मिंट का ये सिक्का है first war का। अगर इस सिक्के की हम कीमत की बात करें, ये बहुत ही ज़्यादा महंगा सिक्का है। फाइन कंडीशन में ये सिक्का आपको दे देगा कम से कम नहीं तो दोस्तों दस से बारह हजार रुपये। सर्कुलेशन स्ट्राइक का ये सिक्का होना चाहिए first war का, दस से बारह हजार रुपये फाइन कंडीशन में। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसकी वैल्यू चली जाती है बीस हजार रुपये से भी ऊपर, बीस हजार प्लस इसकी एक्स्ट्रा फाइन में कीमत है। अगर आपके पास सिक्के हैं तो आप ये सिक्के किसी को भी मत देना, जो वैल्यू मैं आपको बता रहा हूं वही वैल्यू आपको मिलेगी। और यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के की कीमत चली जाती है चालीस हजार रुपये। चालीस हजार रुपये का ये एक सिक्का है, first war का ये सिक्का है चालीस हजार रुपये का सर्कुलेशन स्ट्राइक का। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, सर्कुलेशन स्ट्राइक बता रहा हूँ मैं आपको, जो आम चलन में आए थे, क्योंकि ये कुछ ही सिक्के आम चलन में आए थे। ये जहां तक ख्याल है तीन हजार सिक्के ही बनाए गए थे। ये वो सिक्के की मैं बात कर रहा हूँ, मैं प्रूफ सेट और यूएनसी सेट के सिक्के की बात नहीं कर रहा, क्योंकि आप में से काफी ज्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये तो वही सिक्का है, क्योंकि इमेज सबकी एक जैसी होती है, लेकिन मिंट अलग होता है और सर्कुलेशन और यूएनसी अलग होते हैं। तो मैं सिर्फ और सिर्फ सर्कुलेशन कॉइन की बात कर रहा हूं। मैं आपको बता देता हूं ये कॉइन आप कहां बेच सकते हैं। ये कॉइन दोस्तों आपके बिकेंगे एग्जीबिशन में। टाइम टू टाइम इंडिया में एग्जीबिशन लगती रहती है। मेरी वीडियो के माध्यम से आपको पता लगता रहता है कि कब कब एग्जीबिशन कहां पे लग रही है, कौन से शहर में एग्जीबिशन लगेगी। अगर आपको नहीं पता तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं मुझसे, मैं आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। और दोस्तों ये सिक्के आप मुझे भी बेच सकते हैं। अगर आपको मुझसे कुछ और जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए, तो मैं आपसे व्हाट्सएप पे बात कर लूंगा और आपको अच्छे से समझा दूंगा कौन सा सिक्का क्या वैल्यू रखता है, क्योंकि इससे भी महंगे महंगे कुछ और सिक्के आते हैं पाँच रुपए के, लेकिन लोगों को पता नहीं होता कि वो कौन से सिक्के हैं। इसलिए मैं कहता हूं आप मेरे चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए, आपके साथ धोखा नहीं होगा। आप कहीं पर भी जाके वो कॉइन बेच सकते हैं, क्योंकि आपको अच्छे से वैल्यू मालूम होगी उन सिक्कों की। क्योंकि एग्जीबिशन में आप जाओगे वो लोग तो आपको पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, दो हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं देंगे, क्योंकि उनको लगेगा इनको पता ही नहीं है कॉइन की वैल्यू। तो इसलिए मैं कहता हूं आप एक बार चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए, उसके बाद मैं आपको अच्छे से सारी चीज़ें और समझा दूंगा।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।